देव भूमि हिमाचल, जहाँ की हर चोटी पर दैविक शक्तियों का वास है और जहाँ की अनोखी परंपराएं आज भी मूल रूप से जीवित हैं। ऐसी ही एक अनोखी परंपरा यहाँ की राजधानी शिमला के dhami क्षेत्र के हलोक गांव के लोग सदियों से निभाते आ रहे हैं। यहाँ के लोगों की मान्यता है कि इस स्थान की इष्ट देवी माँ भद्रकाली को प्रसन्न करने के लिए हर साल दीपावली के दूसरे दिन मानव बलि चढ़ाई जाती थी। युगों युगों से चली आ रही इस परंपरा से नाखुश यहाँ की रानी ने राजा की मृत्यु के उपरांत सती प्रथा को पूर्ण करने से पहले यह तय किया कि मानव बलि के स्थान पर सिर्फ उसके रक्त से ही माँ भद्रकाली का अभिषेक किया जाएगा। इस नई प्रथा के अनुसार गांव के लोग दो गुटों में बांटे गए। आदेश अनुसार दोनों गुटों के बीच pathar mela आयोजित किया जाने लगा, जिसमें दोनों कुनबों के लोग एक दूसरे पर पत्थरों से प्रहार करने लगे। जिस किसी भी व्यक्ति को सबसे पहले रक्त निकलता, उसके रक्त से ही माता का अभिषेक किया जाने लगा। तब से इस परंपरा का आज तक आयोजन किया जा रहा है।
Hello friends, welcome to our channel Brainbox Smart Academy. और आज हम आए हैं dhami क्षेत्र के, जहां पर आपका pathar ka mela होता है, उससे रिलेटेड हम आज आए हैं हमारे राज परिवार के एक सदस्य से, जो यहाँ के प्रधान भी रह चुके हैं, जाने माने व्यक्ति हैं।
मेरा नाम जगदीप सिंह है और मैं dhami के राज परिवार से संबंध रखता हूँ।
अच्छा जगदीप जी, हम आपसे जानना चाहेंगे जो ये ऐतिहासिक यहाँ पर धार्मिक क्षेत्र के लिए इतना बड़ा एक मेला होता है, पत्थर का मेला होता है, पहले तो ये बाहर के लोग जो परंपराओं से अवगत नहीं है उनके लिए ये चीज़ अनोखी लगती है कि ये पत्थर का मेला है, पत्थर लोग क्या करते होंगे। पहले तो ये एक मिथ है होती है, आप अपने शब्दों में इसे एक्सप्लेन किस तरह से करेंगे?
देखिए, जो ये पत्थर का खेल होता है ये काफ़ी सदियों पुराना होता है। तो ये जब ह्यूमन सेक्रीफाइस होती थी, जिसे हम मानव बलि बोलते हैं, तो ये बहुत सदियों पुरानी एक परंपरा थी। तो जब हमारे यहाँ पे एक रानी थी, जो राणा स्वर्गवास हुआ उस टाइम सती प्रथा होती थी। सती प्रथा जब हुई तो जब राणा साहब स्वर्गवास हुए तो रानी को ये परंपरा अच्छी नहीं लगती थी मानव बलि की, ह्यूमन सेक्रीफाइस की। तो उन्होंने सती होते हुए एक हमारे शाड़ा नामक स्थान है खेल चौरा में, तो उन्होंने सती होते हुए वहाँ पे उन्होंने ये कहा कि भाई मैं जब भी क्या बोलते कुछ खुंद बनाऊंगी और ये ये जो परंपरा है पुरानी मानव बलि की उसको मैं बंद करूंगी और मैं कुछ खुंदों को इसको इकट्ठा करूंगी कि भी, क्योंकि वहाँ पे एक भद्रकाली का जो टेम्पल है वहाँ पे उनका खून लगता था जब भी मानव बलि होती थी, तो वहाँ पे अभी भी मानव का ही खून लगता है। पर उन्होंने मानव के जो बलि बंद करते हुए वहाँ पे सती होने से पहले उन्हें कुछ खुंद इकट्ठे किए, जो तुनुड़ू थे, तुनसू थे, जमोगी थे और जठौती थे और और भी कई कटेड़ू थे और राज परिवार के लोग थे। तो उन्होंने खुंद इकट्ठे किए कि आप लोग कुछ दूरी से इससे पत्थर मारेंगे और जब काफ़ी दूरी से, और इसको एक खेल की भावना से खेला जाएगा, ऐसे नहीं कि कोई कोई दुश्मनी की भावना से मारेगा, खेल की भावना से खेला जाएगा और जो खून निकलेगा वो भद्रकाली माता के लगाया जाएगा और मानव बलि बंद होगी और उसके बाद वो सती हो गई थी।
अच्छा, जो हमारे रानी रानी साहिबा थी तो उनके जो टाइम में उन्होंने इतनी बड़ी जो ये चीज़ की थी, तो उसे प्रेरणा लेनी चाहिए कि उन्होंने कितना प्रेम स्वभाव फैलाने की उन्होंने पूरी कोशिश की कि एक ह्यूमन की लाइफ को ने उसको तो तवज्जो दी अपने आप को सेक्रीफाइस करके। मतलब ये चीज़ एक बहुत ही बड़ा प्रेरणा स्रोत है हमारे लिए भी। और हम ये चीज़ और जानना चाहेंगे कि जैसे कोरोना काल में आजकल जैसे अब चेंज हो चुका है एक दो सालों से, तो हम ढंग का वो पत्थर मेला देख ही नहीं पा रहे जो हम बचपन से लेकर देखते आए हैं। तो एक्चुअल में आजकल वो प्रथा कैसे निभाई जा रही है वैसे?
ऐसा है कि जैसे लास्ट दो तीन साल से कोरोना का जो महामारी आई हुई है तो उसके उसको ले, लेते हुए क्या बोलते हैं, गवर्नमेंट ने कई गाइडलाइंस इशू की हैं। तो लास्ट ईयर भी हमने गवर्नमेंट ने बिल्कुल ही बंद कर दिया कि गैदरिंग बिल्कुल बंद कर दी थी। तो लास्ट ईयर भी हमने जो इस साल परंपरा निभाई है उसी तरह लास्ट ईयर निभाई थी। तो लास्ट ईयर भी हमने ऐसा किया था कि कुछ ही लोग इकट्ठे हुए थे और गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को करते हुए देखते हुए उसको पालन करते हुए अपनी परंपरा भी निभाई। और इस साल भी हमने ऐसे ही किया कि जो भी गवर्नमेंट की गाइडलाइंस थी, जैसे फिफ्टी परसेंट ऑफ जितना एरिया था उसके 50 परसेंट ऑफ ऑक्यूपेशन होनी थी वहाँ पे। तो हमने इसलिए इस इसको थोड़ा लाइट लाइटली नहीं लिया, क्योंकि गवर्नमेंट की गाइडलाइंस भी, गवर्नमेंट एक कानून बनाती है तो उसको हमारा पालन करना हमारा फ़र्ज़ है, पर परंपरा निभाना भी हमारा एक फ़र्ज़ बनता है। तो हमने दोनों को मिक्स करके हमने परंपरा भी निभाई अपनी इस बार, और क्या वहाँ हम कुछ लोग गए, अपनी परंपरा निभाई, जो तिलक लगता था तिलक भी लगाया वहाँ पे, और with in the government guidelines हमने ये सारा किया, खेल किया।
अच्छा, तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन आई है, ये आपने, ये तो वैसे भी कोरोना का इतना इतनी बड़ी महामारी है जो दुनिया में फैल चुकी है, जिसे हमें तो क्या मतलब हमारे जितने भी दर्शक देख रहे हैं उन सबको भी फॉलो करना चाहिए। जो प्रथाएं हैं, जैसे इन्होंने अपने पत्थर मेले की इतनी ऐतिहासिक प्रथा को निभाया है, उसी तरह से आप लोगों को भी कोविड गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए ऐसी प्रथाओं को निभाना चाहिए। अपनी प्रथा को भी नहीं छोड़ना चाहिए, साथ ही साथ सरकार की समर्थन देना चाहिए। और राजा साहब, एक मैं आपसे प्रश्न और करना चाहूँगा, जो आजकल जैसे कोविड में जैसे आपने पूजा संपन्न की थी, तो फिर आपने किस तरह से ये इस बार आपने संपन्न की, आप कुछ बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
हमने एज़ यूजुअल जैसे प्रोसेशन जाता था यहाँ से हम वैसे ही गए, राज दरबार से पूजा की हमने नरसिंह की और कुरगुन देवता जी की। फिर यहाँ से एज ए प्रोसेशन हमने लिमिटेड लोग गए थे यहाँ से, और वहाँ पे हमने पूजा पाठ की सती, जहाँ पे सती का शारदा है वहाँ पे पूजा पाठ करने के बाद, क्योंकि हमने पत्थर तो बरसाने नहीं थे इस बार, लोग इकट्ठे नहीं हुए थे, गैदरिंग नहीं करनी थी, तो हमने इस बार यही किया कि अपने एक दो पत्थर हमने शारडे में डाले, अपनी परंपरा पूरी की। और फिर जो तिलक लगना था, मानव का तिलक ही लगता था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहले मानव बलि होती थी, वो उसको बंद करने के लिए एक अच्छा काम किया रानी ने कि खुंद बनाए, खुंदों का खेल किया। तो इस बार खुंद इकट्ठे हुए पर खेल नहीं हो पाया, तो एक मानव का खून हमने ऐसा किया कि लगना तो ज़रूरी था भद्रकाली में, तो एज ए हेड तो ये मेरा ही फ़र्ज़ बनता था कि मैं किसी और को बोलूँ कि ये काम कर, तो ये अच्छा नहीं लगता था। तो मैंने खुद ही अपने को एक थोड़ा जैसा ब्लड निकाल के उंगली से तो माता को मैंने तिलक लगाया, और फिर वैसे ही ढोल नगाड़े के साथ परंपरा हम पूरी की और वापस आ गए।
तो अब हमारे साथ हैं श्री देवेंद्र जी और सतीश जी, जो हमें बताएंगे कि यहाँ कैसे पूजा का आयोजन होता है और कैसे पूरा कार्यक्रम आयोजित होता है। Sir please.
अच्छा, हाँ, ये जो आप आज ने प्रश्न किया है कि ये dhami क्षेत्र में मेले का आयोजन किस प्रकार से होता है। सर्वप्रथम इसमें जब सती जो रानी हुई हैं, उन्होंने राजा साहब dhami के लिए इस प्रकार के आदेश दिए कि जो मानव बलि है इसे किस प्रकार से बंद करना और इसकी जगह किस प्रकार से आपने इस कार्यक्रम को और इस परंपरा को अच्छे तरीके से निभाना है, उसके बारे में एक प्रकार का उन्होंने विज़न दिया। फिर इसमें राजा साहब dhami ने जो जिनका शासन देवताओं के आधार पे चलता था, श्री नरसिंह भगवान मंदिर जो यहाँ राजमहल में है, वहाँ उसके आधार पे फैसला लेते हुए कुछ वर्ग बनाए, जिस जिसे कुंद के नाम से, खुंद के नाम से जाना जाता है। उस खुंद में विभिन्न वर्ग के जो लोग थे, जहाँ सती महारानी सती का स्मारक है, उस क्षेत्र के दो भाग बनाए गए। उस स्मारक के एक तरफ का भाग जमोगी और दूसरी तरफ का भाग जो था कटेड़ू और राजा के मुख्य लोग उसमें थे, उस जिनके खुंद बनाए गए थे। उन खुंदों में आपस में इस खेल का आयोजन किया गया, जिसकी नियम बनाए गए थे राजा साहब द्वारा। तो उस खेल की परंपरा को शुरू करने से पहले राजमहल में जो श्री नरसिंह भगवान का मंदिर है, वहाँ से आशीर्वाद लेकर फूल अर्चना और वहाँ उसकी पूजा करने के लिए शुरुआत की जाती है, जिसमें हमारी आज के समय में श्री जगदीप सिंह जी जो यहाँ इस मंदिर राजमहल के चीफ हैं, उनके माध्यम से शुरू होती है। और जो इस मंदिर में पुजारी के रूप में मैं भी और मेरे कुछ भाई लोग उसको परंपरा को निभाते आए हैं, वो पूजा अर्चना करने के बाद अपने जो ढोल नगाड़ों के साथ उस स्मारक स्थल पे जाएंगे। वहाँ देवी सती का पूजन होगा। उसके साथ फिर भद्रकाली जो उस स्थान पे स्थान देवता के रूप में बैठी है, उसके लिए बलि विधान जो पूरा किया जाता है। मुख्यतः तो ये हमारा कार्यक्रम रहता है। उसके बाद जब खेल की परंपरा शुरू होती है तो दूसरा धड़ा जो जमोगी के रूप में, वो भी उसी स्मारक के पास ढोल नगाड़ों से आता है और उसके वो भी वहाँ पूजा अर्चना के बाद अपने अपने क्षेत्र में पत्थर के खेल के लिए चले जाते हैं। इसकी शुरुआत के लिए हमारे जो राज साहब dhami हैं, इन्होंने एक विशेष व्यक्ति को चुना है जो जिसके पास लाल झंडा और एक हरा झंडा होगा, हरी झंडी होगी। हरी झंडी ऊपर दिखाने पे खेल की परंपरा शुरू की जाएगी और जिस भी धड़े में पत्थर लगेगा वो वहाँ अपने उस सूचना देगा और वो फिर लाल झंडी के साथ वो खेल समाप्त किया जाएगा। और फिर जिसमें पत्थर लगा है वो देवी भद्रकाली जो उस स्थान पे स्थित हैं, उनके मंदिर में जाके उस उसके खून का टीका समर्पित किया जाता है। मुख्यतः तो यह है। उसके बाद लोग वहाँ जो मेले में दुकानें लगी, उस परिसर में जो दुकानें लगी हैं उसमें खरीदे अपनी अपनी चीज़ें खरीदते हैं। और कुछ जो लोग दोनों खुंदों के हैं वो एक विशेष स्थान पे जाकर ढोल नगाड़ों के साथ नाट्य नृत्य वादन इत्यादि करते हैं। मूलतः तो जो स्थूल रूप में ये इसकी परंपरा रही है। अन्य यह है कि उस, उसी दिन रात को फिर राज दरबार dhami में जैसे ही नगाड़ा ढोल वापस आएगा तो वहाँ यहाँ एक कार्यालय का आयोजन किया जाता था, जो उस समय के मुख्य कल्चर प्रोग्राम का एक हिस्सा है, जिसकी जो परंपरा आज भी पूजन के रूप में निभाई जाती है। परंतु वो कार्यालय का आयोजन तो नहीं होता, लेकिन जो उसका पूजन है, देव देव परंपरा का जो पूजन है वो आज भी किया जाता है और उसी के साथ ही वो दूसरे दिन समाप्त हो जाता है। ये हमारी मुख्य परंपरा रही है। वैसे तो इसमें काफ़ी लंबा कई और भी पहलू हैं, लेकिन मुख्यतः जो आज का आपका प्रश्न है उसका इतना ही।
हाँ जी। मतलब कहाँ कहाँ से लोग आते हैं या अपने स्टॉल वगैरह लगाते हैं या थोड़ा ऐसे।
मतलब आपने चेंज होते हुए देखा है कि किस तरह से ये चेंज हुआ है, तो आपको कैसा लगता है कि इस तरह से जो ये चेंजेस आए हैं, कितने लोग मतलब अब इतना मतलब जमा हो जाता है, पूरे मतलब हिमाचल के काफ़ी ज़िलों से लोग आते हैं यहाँ पर। तो
इस मेले का आयोजन जो हमारे यहाँ पे चीफ हैं या राज साहब बोल आ, हम राज साहब बोलते हैं जगदीप सिंह जी के, इनके नेतृत्व में यहाँ से जो है प्रोसेशन जाता है और जो शारदा के नाम से जो स्मारक सती बना है स्मारक स्थल, उसके दोनों ओर जो है जमोगी और दूसरा खुंद जो है वो आपस में जब पत्थर मारते हैं, जिसको पत्थर लगता है फिर उसके बाद वो भद्रकाली में उसका उसके खून का तिलक लगाया जाता है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
इस आयोजन के बाद और जैसा कि आज के समय में हम कह सकते हैं कि यह मेला जो है देश विदेश में प्रसिद्ध है।
बिल्कुल।
बहुत आप कह सकते हैं कि दूसरे देशों के लोग भी इसकी यूनिसिटी की वजह से कि ये एक बहुत ही यूनिक मेला है जहाँ पे सैकड़ों लोग एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हैं, फिर भी बहुत कम लोगों में या कभी आधा घंटा या पौना घंटा भी ये मेला चलता है, बड़ी मुश्किल से कभी पत्थर मतलब लग पाता है।
हाँ जी। बिल्कुल।
तो ये एक बहुत ही अजीबोगरीब मेला यहाँ मतलब पूरे भारतवर्ष में अजीब तरह का मेला इसको कह सकते हैं आप, जिसमें बहुत हज़ारों लोग, मैं तो ये कहूँगा कि हज़ारों लोग पत्थर बरसाते हैं और मात्र आधा पौना घंटा में किसी एक को पत्थर लगता है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो यही इसकी मुख्य विशेषता है और इसीलिए देश विदेश में प्रसिद्ध है।
हाँ जी।
और प्रदेश के लोग तो यहाँ पे आते ही हैं,
आसपास
हाँ जी।
लेकिन देश विदेश से भी लोग इस पत्थर का मेला देखने के लिए यहाँ पे आते हैं।
और एक बहुत ही गहरी बात ये भी है कि इतने पत्थर जब एक साइड से दूसरी साइड पे बरसते हैं, फिर भी आज दिन तक किसी को ऐसे मनुष्य हानि नहीं हुई है इस मेले में।
हाँ, या नहीं नहीं, हाँ, ये भी एक
जान माल का कोई।
हाँ जी।
विशेष रूप से आप ये कहें कि किसी को भी मतलब जान की हानि आज तक नहीं हुई है, या पत्थर भी इतनी ज़ोर से या इतनी खतरनाक तरीके से नहीं लगा है कि कोई अपाहिज ही हो गया हो।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो ये इस शायद हम जो इस पूरे क्षेत्र के पालनहार हैं देवता नरसिंह जी, उनकी कृपा है कि आज भी ये पौराणिक परंपरा यहाँ पे निभाई जा रही है और हम सभी, आप सभी लोग इसको निभाए जा रहे हैं और ये ऐसा ही चलता आ रहा है।
हाँ जी। बिल्कुल। हाँ जी। ठीक है। और ये था सारा सार जो पत्थर मेला हर साल Diwali के अगले दिन मनाया जाता है dhami क्षेत्र में। और अब हम इन सबसे धन्यवाद कहना चाहेंगे कि बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबने हमें बहुत विस्तार में इतना समय, अपना महत्वपूर्ण समय देके इस ऐतिहासिक पल रूबरू करवाया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहेंगे हम आपका।
और इतने ही डिटेल में हमारे को कोई भी नॉलेज आज तक मतलब मिल ही नहीं सकती थी जिस लेवल पे आपने हमें नॉलेज दी है।
धन्यवाद।